बाईयों बहिनों आज भारत की समिधान में जो दी गई बेवस्था को आज तक लागू नहीं किया गया जबसे भारत का समिधान लागू हुआ तब से लेकर आज तक भारत के समिधान की मूल भावना क्या है और भारत की समिधान आज तक लागू नहीं किया गया भारत का समिधान दुनिया के समिधान से सबसे बड़िया समिधान अगर कहीं का है तो वो भारत का समिधान है और भारत का समिधान अगर पूरी तरीके से लागू कर दिया जाए तो भारत में चिराग उठा करके भी आप गरीबी ढूड़ोगे भारत में गरीबी नहीं पाओगे इतना पड़ी हाँ भारत का समिधान है लेकिन भारत का समिधान इसलिए आज तक लागू नहीं किया गया कि अगर भारत का समिधान हम पूरी तरीके से लागू कर देंगे आलचर का कोटा अगर हम पूरा कर देंगे तो देश का पहुजन समाज जिसकी देश में 85% उनकी संख्या है वो 85% पहुजन समाज बहूत आग चला जाएगा तो उनकी गुलावी कोन करेगा इसलिए गंदी मानसिक्ता के लोग आज तक भारत के समिधान को समिधान लागू होने से लेकर समिधान को आज तक लागू ही नहीं किया और समिधान समता सोतंत्रता बंदुत नयाय के आधार पर हमारा भारत का समिधान है जिस में चाहे वो जिस चार्दी के हो चाहे जिस संप्रदाई के हो चाहे जिस धर्म के हो सभी धर्मों के सुरुचा की गारंटी उस भारत के शमिदान में है अगर भारत के संविधान कहीं छेर चाड़ हुआ तो कहा जाएगा बौध समा बौध कहा जाएंगे पार्सी कहा जाएंगे सिख कहा जाएंगे जैन हमारे देश में तमाम धर्म के लोग निवास करते हैं वो कहा जाएंगे यह हमारा भारत का संविधान धर्म निपेच संविधान है हमारा भारत धर्म निपेच भारत है और धर्म निपेच भारत को छेर चाड़ करने की साजिस आप लोगों को सुनने को देखने को पढ़ने को मिलता है